EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे University of Delhi faculty of medical science के द्वारा इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी किया गया है। नीट यूजी 2021 के बेसिस पे आपका एमबीबीएस और बीडीएस में एडमिशन प्रोसीजर कंडक्ट करवाई जाएगी। तो उसमें आपके दिल्ली के 85% कोटा के तहत ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी किया गया। तो डीयू के अंतर्गत आने वाली जो भी कॉलेजेस हैं उनमें आपके लिए क्या प्रोसीजर रहेगा, आपको किस तरीके से एडमिशन लेना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले तो आपके कोर्सेज़ की बात करें तो एमबीबीएस और बीडीएस दोनों कोर्सेज़ के लिए आपके 15% ऑल इंडिया कोटा और 85% दिल्ली कोटा दोनों में आपका ये कोटा है। इसकी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो एमसीसी के द्वारा कंडक्ट करवाई जाएगी। और एमसीसी के द्वारा कंडक्ट करवाने के बाद में दोस्तों आपको अपना रजिस्ट्रेशन है, जैसे आपको सीट अलॉटमेंट हो गया तो सीट अलॉटमेंट होने के बाद में आपको अपना रजिस्ट्रेशन है वो करना होगा। आपको University of Delhi faculty of medical science की ऑफिशियल वेबसाइट पे सीट अलॉटमेंट के बाद में 85% कोटा के तहत दिल्ली में अगर आपका सीट अलॉटमेंट होता है, फिर उसके बाद में आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। कौन-कौन सी कॉलेज में अगर आपको एडमिशन मिलता है तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, सारी जानकारी मिलेगी। तो इससे रिलेटेड आपको ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी कर दिया गया। तो आप जैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे नॉन रिफंडेबल आपका चार्जेस रहेगा। इसमें रजिस्ट्रेशन की जो फीस है एमबीबीएस और बीडीएस कोर्स की S C S T physical handicap के लिए थाउजेंड रुपीज़ है, general O B C E W S के लिए पंद्रह सौ रुपये रखी गई है। इसमें अगर बात करें आपकी ऑफिशियल वेबसाइट की तो ऑफिशियल वेबसाइट आपकी यहाँ पे देख सकते हैं W W W dot F M M C dot A C dot in. तो इस पे जाके आप इसकी जो बुलेटिन है वो जारी किया गया है वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इसके शेड्यूल की बात करें तो दोस्तों आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट है अभी तक जारी नहीं की गई, केवल इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी किया गया है। तो ऑल इंडिया कोटा की एमसीसी के द्वारा जारी की जाएगी, तो उसी टाइम पे आपकी एमसीसी की काउंसलिंग प्रोसेस के दौरान ही आपको सीट अलॉटमेंट जारी किया जाएगा। तो आपका एमसीसी के द्वारा जारी करने के बाद में एफएमएससी के द्वारा भी ये शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा कि आपको कब से रजिस्ट्रेशन करना है और कब से क्लोजिंग डेट रहेगी। लेकिन ये उन्हीं स्टूडेंट को रजिस्ट्रेशन करना होगा जिनको सीट अलॉटमेंट हो जाएगा एमसीसी की एमबीबीएस और बीडीएस काउंसलिंग में 85% दिल्ली कोटा के अंतर्गत। अगर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस देख सकते हैं। The candidate are required to register themselves online M C C dot N I C dot in यहाँ पे दिया गया। तो participate in counselling of U G M B B S, counselling में पार्टिसिपेट लेने के बाद में आपका सीट अलॉटमेंट होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो only those candidate who are allotted seat in college affiliate to University of Delhi after successfully allotment of seat by the Ministry of Health and Family Welfare Government of India required to register themselves for admission online at Faculty of Medical Science University of Delhi website. तो आपको सीट अलॉटमेंट होने के बाद में ही रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब बात करते हैं कौन सी कॉलेजेस हैं, तो course college institution number of seats distribution यहाँ पे दिया गया है। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जो एम बी बी एस कोर्सेज में है वो तीन मेडिकल कॉलेज हैं, जिनमें आपका L H M C Lady Hardinge medical college, Maulana Azad medical college and जो थर्ड है वह आपका university college of medical science. इन तीन में आपका एम बी बी एस कोर्स में और एक आपका बी डी एस कोर्स में Maulana Azad institute of dental science. तो इनमें आप, आपका एडमिशन होता है एम बी बी एस या बी डी एस में, तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। और आपका लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में केवल फीमेल कैंडिडेट ही एलिजिबल रहेंगे। पंद्रह परसेंट जो कोटा के अंतर्गत आते हैं जिनका दिल्ली यूनिवर्सिटी इन कॉलेजेस में एडमिशन होगा, तो उनको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the fifteen percent seat under all India quota are required allotted directly by the Directorate General of Health Science D G S based on NEET U G of respective year conducted by the National Testing Agency. तो उनको रजिस्ट्रेशन करने की यहाँ पे कोई भी आवश्यकता नहीं रहेगी। अगर यहाँ पे सीट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एल एच एम सी में कितनी सीट है, आपकी टोटल सीट 240 है एम बी बी एस कोर्स के लिए, मौलाना आज़ाद में आपकी 250 है और यूनिवर्सिटी आपकी जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है उसमें आपकी 170 है। इस तरीके से आपकी एम बी बी एस कोर्सेज के लिए 660 है और Maulana Azad institute of dental science में आपकी 50 टोटल सीट है। तो इनमें आपका एडमिशन प्रोसीजर है, उनकी सीट डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हैं। बाकी अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो बिल्कुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको ऑलरेडी आपका नीट के एग्ज़ाम दिया था तो उससे पहले आपका एन टी के द्वारा जारी किया गया था, सेम वही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 85% दिल्ली कोटा के अंतर्गत क्या रहने वाला है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, साथ ही आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके यहाँ से भी आप जानकारी ले सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये बुलेटिन जारी किया गया है 21 और 22 सेशन के लिए। जैसे ही इनकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होगी दोस्तों, आपको हमारे चैनल पे वीडियो माध्यम से जानकारी मिल जाएगी और आपको स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना, क्या प्रोसेस रहेगा, सारी जानकारी आपको समय समय पर वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। तो दोस्तों फिलहाल के लिए यही अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।